हेलो दोस्तो, नमस्कार, SMKC चैनल में मैं आप सबी लोग का दिल से बहुत-बहुत स्वगत करता हूँ दोस्तो, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले सिर्फ और सिर्फ एक ही शेर से रिलेटेड येस जैसे मैंने का कि ये news confirm होना बाखी है, अगर ये news सच्चाई में, अगर हकीकत पे हम लोगो देखने को मिल जाते हैं तो हम लोग जरूर कह सकते हैं कि इस शेर में हम लोगो बड़ा धमा का बड़ी आग लगते होई देखने को मिल सकते हैं सो खबर क्या है कौन सा स्टॉक है वो अभी हम लोग को या पर देखना है बट उससे पहले मतलब वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ important बात भी मैं आपके सामने शेर करना चाहूंगा जो की एक stock market में important parameter जरूर होता है देखे दोस्तों अगर आप stock market में हो जैसे कि मैंने लास्ट उडियो बनाया था जहापे मैंने का था कि बहुत सारे banking share है अनके लिए बूरी खबर सामने आ चुकी है सो बहुत सारे लोग पैनिक भी हो जाते मेरा मकसद आपको पैनिक करने का नहीं होता है जो सच न्यूज है वो आप लोग को देखना ही पड़ेगा मैं आप ल से रिलेटेड जो पेटीशन था उससे रिलेटेड अगर ये चीजे विड्रा हो जाती है तो बैंकिंग सेक्टर फाइनेंस सेक्टर को इंपक्ट होते वए देखने को ज़रू मिलेगा और मार्केट ने उस न्यूज का रिस्पॉंस दिखा भी दिया सो ये सारी चीजे में क अगर आपको मार्केट में रहना है तो अपडेट रहना बहुत ज़्यादा इंपोर्टन्ट है मैं आप लोगों को और एक इंपोर्टन चीज बताना चाहूंगा आज का भी ये जो शेर है मैं एक जमाने में उस शेर को आप लोगों को कह रहा था बिलकुल देखना भी मत ब अपडेट रहना के इंपोर्टन्ट है कोई खराब शेर कब अच्छ और कोई अच्छा शेर कब खराब ऊजब अचा प्रक्टम होजए कभी बटा सब्सक्राइब बेगत ने बहुत इंपोर्टन्ट है कोई आपलों को यहाँ पर फ्री में ऐसी चीज़े बताने की कोशिश करता हूँ जहासे आप लोगों को यह सारी चीज़े आप तक पोच जाए मैं आप लोगों को यह भी कहना चाहता हूँ कुछ स्टॉक्स मेरे पोर्टफोलिय में थे ही नहीं जैसे कि ICC बैंक बिल्कुल मुझे पसंद नहीं था कितना इशूज वहाँ पे चलते थे बट आज वो मेरे पोर्टफोलिय का पार्ट है क्योंकि उसके उपर मैंने नजरे रखती अपडेट रहा था कि अगर यह अच्छा हो जाता है तो जरूर इसको अपने पोर्टफोलिय म तो आप लोग को नुकसान हो सकता है तो यह सारी चीजे में क्यों बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग को अपडेट रहना बहुत इंपोर्टेंट है अगर फाइनल एक्जामपल अगर आप लोग को दे दू एंड उसके बाद में वीडियो स्टार्ट कर दूँगा कि इंडि होते रहते कुछ एक दो प्लियर्स हम लोग को सेम देखेने मिलेंगे बाकी सारी की सारी टीम चेंज सो ऐसे हमारा पोर्टफोली भी होता है कि जो परफॉर्म करेगा उसको हम लोग जगा देंगे जो नहीं परफॉर्म करेगा उसको हम लोग को भार निकल नहीं पड़ेगा तो ये कड़वा सेच है जो कि आप लोगों ने हजम करना चाहिए जो कि रिटेल निविशकों में एक छोटी सी कम तरता जरूर होती है सो आज से अगर आप लोग ये चेंज करना शुरू कर दोगे जो सच्चा ही है वो देखना स्टार्ट करो उसके बाद ये बदलाओ आप में खुद भी खुद आ जाएगा सो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट कर लेतें इंट्रोडक्शन को बहुत कुछ लंबा हो गया बट ये सारी चीज़े बहुत ही इंपोर्टेंट आपके लिए जो बोलते ना टॉनिक का काम करती है जो आपके तक पोचनी जरूर चाहिए सो दोस्तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ आप लोग देख सकते हैं भारती एरेटेल न्यूज आप तक पोच भी चुकियोंगी बट स्टिल मैं अपनी तरफ से पूरी फॉर्मेलिटी कर दू कि क्या क्या चीज़े यहाँ पे हो सकती है क्या सच्चाई में यह चीज हो लि कोरोना की वज़े से आप लोग देख सकते हैं सबसे ज्यादा इंटर्नेट यूजर यहाँ पे काम कर रहे हैं यह दोस्तों आप वर्क फॉर्म होम देख लेना आप कितनी सारी चीज़े देख लेना यहाँ पे एरेटेल बहुत ही अच्छी कासी यहाँ पे काम कर रही है मैं अब वीडियो आप चाओ तो उपर बेटन पर करके देख सकते हो तो यह सारी चीज़े आप लोग को समझ में है कि क्यू ऐसी कंपनिया जो की लॉस बुक कर रही है क्या आप लोग ने इनके रिजल्ट डेख ली अभी कौटर फॉर के लॉस में है कंपनी आज भी लॉस में ह हो चुके कितने सारे लोग अभी ऑनलाइन बेठे रहते जो हम लोग पहले बात करते थे कि एवरेज यूजर पहले चार से पार्च घंटा इंटरनेट यूस करता था आज 14 से 15 घंटा इंटरनेट पे लगा रहता है जितना यूस होगा उतना ही कंपनी का क्यू वन के रिजल भी चुकी होगी बट यस मैं अपनी तरफ से फॉर्मेलिटी जरूर कंप्लिट करूंगा तो हाप लोग यह पे देख सकते न्यूज आपके सामने आ चुकी है यस दोस्तों एमेजन इन टॉक टू इन्वेस्ट डॉलर टू बिलियन इन भारती एरिटेल सोर्स सो वापस के र यह एक्च्वल में है या नहीं यह तो कुछ टाइम के बाद ही पता चलेगा क्योंकि दोनों को पूछा गया ओवेसली यह निगोसियेशन स्टेज में रहेगा इतना आसान नहीं होता है तो यहापे दोनों कंपनीस की तरफ से हम लोग ने यहापे देखा मतलब एमेजन की पुछती नहीं कि हां हम लोग इसे कोई स्टेज में और इसे कोई भी बताता है भी नहीं उसी के साथ जब तक कंफर्म नहीं होगा कैसे बताएंगा तो निगोसियेशन चालो रह सकता है बट आप लोग यहापे देख सकते जो प्लान इन्वेस्मेंट यहापे चल रहा है इ साथ से एंड अगर एमेजोन अगर भारती एटेल के साथ जूड जाते तो ओविसली दुनिया की इतनी बड़ी कंपनी है टॉप 5 में आने वाली कंपनी तो ओविसली शेर के प्राइज में जंप देखने को मिल सकता है खबर पूरे मार्केट को भी पता है कि यह अभी तक ड जैसे मैंने का कि न्यूस के ओपर डिपेंड करता है कि अगर इफ कंप्लीटेड तो ही हम लोग को जबरदस यह रैली होते हुए देखने को मिल सकती है अगर हम लोग एरिटेल की बात करें तो आप सबी लोग पता है इंडिया की टॉप 3 में लार्जेस टेलिकॉम कंपनी है जियो सबसे रैंक वान है उसके बाद एरिटेल है वोड़ाफोन आइडिया भी है तो ऐसी जादा कंपनीज ने टेलिकॉम से रिलेटेड है और वोड़ाफोन आइडिया की हालत आप सबी लोग पता है बहुत ही नाजूख है तो अभी तक अगर हम लोग देखे तो जियो ए पारगेट करेगा क्योंकि इंडिया मैंने आप लोग एक बात बोली थी कि इंडिया एकनोमिकली देखे डैमेश तो जरूर होगा कोरोना से रिलेटेड बट हमारी जो पॉपिलेशन है और यंग जंदरेशन है बहुत जबरदस एक मार्केट क्रेट हो जाता है और इसलिए क जिए से कमपनिया विस्ता जैसी कमपनिया जिए उनको पता है आप लोग जो बात बोल रहा हूं यही सारी चीजे यहाप लिखे हुई है कि क्यों यहाप वह जुनना चाती है क्यूंकि इंडिया बहुत बड़ा हब है यहाँपर हम लोग देख लेते हैं एकनोमिकली बहुत आगे जाना है और यहाँ पर जैसे मैंने का कि ग्रोथ नजर आती है तो इसलिए हर एक जो बड़ी-बड़ी companies है वो इंडिया के साथ directly ना indirectly जूणना चाती है so already relance industry आप सबी लोग पता है facebook यहाँ पर joint हो चुका है so obviously amazon भी retail के साथ जूड़कर यहाँ पर कोशिश जरूर करेंगा इंडिया में इंटर करने से रिलेटर हाला कि मैं कोई दावा नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आप सबी लोग को पता है कि यह सारी चीज़े अभी तक news में ही सीमित है अगर हम लोग reliance की बात करें तो yes facebook हो kkr हो या फिर और भी पाच बड़े-बड़े companies यहाँ पर deal करके बैठ चुके है so यह थी आज की दिन की breaking news तो जरूर हम लोग कह सकते अगर यह सच हो जाती क्योंकि आप लोग देख सकते amazon का जो spokesperson है उन्होंने भी काई कि मतलब उन्होंने कोई comment नहीं किया है और वो कभी भी ऐसे comment करते नहीं किसी भी अगर आप company के जो बड़े official रहते जब तक deal final नहीं होगी कोई भी comment यहाँ पर नहीं करता है इसे बहुत सारे contracts players आते रहते हैं उनके साथ हमारे negotiation चलते रहते बट specifically उन्होंने किसी का भी नाम नहीं लिया जैसे कि Amazon से related बाते सामने आ रही तो उन्होंने यह काई कि आगे जब actual में हो जाएगा या नहीं हो जाएगा वो आपको वक्ती पता चल जाएगा Amazon ने भी कुछ चीज़े important के यह जैसे कि India as a crucial growth market where it has committed dollar 6.5 billion in an investment mainly towards the expanding its e-commerce footprint so इसलिए इंडिया बहुत बड़ा हब है so Amazon यहाँ पे already उन्होंने कह दिया था कि वह इंडिया में ज़रूर dollar 6.5 billion तक का निवेश करेंगे so retail के through भी वो जा सकते तो यह सारी चीज़े हम लोग को check करनी पड़ेगी कि क्या यहाँ पे हकिकत में यह सारी deal finalize होने वाली है भी या नहीं so अगर हम लोग इंडिया का data देखे digitally platform का तो आप लोग यहाँ पे देख सकते जो internet user है जो जिस तरीकी से बढ़ रहे है smartphone user बढ़ रहे है लगब 1.3 billion people हम लोग को यहाँ पे numbers के form में देखने को मिल रहे है so आज के दिन की यह news तो बहुत ही जबरदस थी जो कि आपके सामने मैंने अल्रेड़ी यहाँ पे बता दिये and जैसे मैंने का कि अभी तक इसके उपर किसी भी दोनों company ने finalization नहीं बोला है but yes इसी news के कारण हम लोगों को भारती air retail के share में इतनी जबरदस rally देखने को मिल रही है और इससे पहले भी मैंने एक video बनाया दिया था जहाँ पर मैंने का था कि कोरोना ने कुछ companies का फायदा भी किया है lockdown के वज़े से जिसमें मैंने ये भी कहा था कि भारती air retail जिस company का अगर आप quarter 4 का result देखोगे loss में वो company हम लोगों को top 5 में आते वे देखने को मिल रही यस दोस्तों आप लोग देख सकते है ये company का number है top 5 as per the market capitalization 3 लाग करोड से भी ज़्यादा market capitalization अभी भारती air retail का हो चुका है तो अगर ये news अगर सच हो जाती है तो ऐसा लगता है कि ये company शायद से HUL के भी उपर जा सकती है हाला कि सच है या नहीं वो तो वक्ती बताएगा बट ये चीज़े आप लोगों ने ज़रूर note down करनी चाहिए blindly innovation नहीं करने क्योंकि मैं आप सबे लोगों को बताना चाता हूँ कि अगर आप इसकी balance sheet देखोगे तो results ठीक है बट company के उपर जो करजा है लगबग 82,000 करोड से जादा का करजा है बीच में company ने हिस्सेदारी कम करने से related भी मतलब कोशिश तो जरूर की थी कि यहापे करजे को कम किया जाए जो कि एक यहापे process चली रहा है इडिटेल से related आज की दिन के अगर हम लोग बात करें तो यहापे 4th June का performance देख लेते 42% से जादा लोगों ने यहापे deliveries उठाई है numbers के form में आप लोग यहापे देख सकते हो लगबग सवा करोड के आसपास यहापे number of deliveries हम लोगों को उठाते वे देखने को मिल रही है बट यहापे जो important चीज़े जो कि आप लोगों ने miss नहीं करनी चाहिए कि company के result देखने ना कि कैसे negative numbers यहापे चल रहे है यह एक बहुत ही ताज़ूप वाली बात है जो कि आप लोग ने जरूर नोट डाउं करनी चाहिए जो यह जो important यह थी मैंने आप तक यहापे पोचा दी और कुछ important points भी थे जो कि वीडियो के शुरुआत में भी बता दे कि retail निवे शकोंने stock market में active रहने के लिए update रहना बहुत ही ज्यादा important है वीडियो को close करते वक यही कहना चाहूँगा अगर यह खबर सच हो जाती है तो yes definitely भारती retail में हम लोगों को तेज rally देखने को मिल सकती है अगर यह खबर हम लोगों को जूट सावईत हो जाती है अगर negotiation नहीं हो जाता है deal fail हो जाती है तो वापस हम लोग को यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट भारती retail में होती है देखने को मिल सकती है अब भी यह deal हो गी या नहीं यह तो news के उपर depend करता है इन दोनों companies के negotiation के उपर depend कर लेता है तो अगर हो जाती है नहीं हो जाती है इसके बाद में वीडियो इसी चैनल में आप लोग को प्रोवाइड करके अपडेट कर दूँगा अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रू कर देना दोस्तों के साथ शेर भी कर देना तब तक के लिए बाई बाई